91.2 एफएम पर आप सुन रहे हैं बदलते शहर की धड़कन हैलो हल्द्वानी। और दोस्तों, मैं हूँ आपके साथ अनिल। सभी दोस्तों को हमारा नमस्कार। दोस्तों, एक कुमाऊनी गीत काव्य पर आधारित डॉक्यूमेंट्री फिल्म है अङ्गवाल, और इसमें कुमाऊं के बीते लगभग 200 सालों के समृद्ध साहित्य, साहित्यकार और ख़ास तौर पर कवि और गीतकारों का उल्लेख किया गया है। ये फिल्म एक तरह से साहित्यिक धरोहर को संवारने और संजोने का एक अच्छा प्रयास है और इस फिल्म की स्क्रीनिंग उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय में हुई। स्क्रीनिंग में फिल्म के निर्माता बीबीसी लंदन के पूर्व प्रसारक ललित मोहन जोशी मौजूद रहे और इस वक्त हमारे स्टूडियो में ललित मोहन जोशी जी मौजूद हैं। तो ललित मोहन जोशी जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है हैलो हल्द्वानी के स्टूडियो में।
बहुत बहुत धन्यवाद मुझे आमंत्रित करने के लिए और मुझसे बात करने के लिए।
तो अगर हम ललित मोहन जोशी जी के बारे में बात करें तो ये एक बहुमुखी प्रतिभा के धनी हैं, क्योंकि ये एक लेखक भी हैं, कवि भी हैं और फिल्मकार भी हैं और इसके अलावा भी इनका परिचय काफ़ी लंबा चौड़ा है, तो वो हम बातों बातों में अभी आगे बात करेंगे इस बारे में। तो फिलहाल अभी अब ज़्यादा देर ना करते हुए हम आते हैं अपने जो हमारा आज का जो मेन विषय है, जो अङ्गवाल फिल्म रही आपकी। तो ये अङ्गवाल फिल्म का जो आइडिया था, ये आइडिया आपको कैसे आया और क्या कुछ खास वजह थी इस फिल्म को बनाने के पीछे? और जैसे जो इसकी हम थीम भी देखते हैं, उस थीम के बारे में भी आप थोड़ा सा हमारे श्रोताओं के सामने अपनी बात रखेंगे।
देखिए, इसका जो उद्भव बिंदु है वो शायद मेरे हृदय के भीतर का दर्द है, जो कि उपजा जब मैंने अपने पहाड़ को छोड़ दिया और परिस्थितियों से सब होता है। और मैं, जैसे कि आप जानते हैं, पैंतीस साल से मैं लंदन में रह रहा हूँ। उसके पहले मैं लखनऊ और इलाहाबाद में अपनी शिक्षा पूरी की और वहाँ काम भी किया। तो ये कोई चेतन बात नहीं थी, मेरे अवचेतन में शायद ये बात थी। और सहसा 2017 में जब मैं चारुचंद पांडे जी से मिला, क्योंकि बचपन से वो मुझे जानते थे, अपने बेटे की तरह मानते थे, और मेरे जो पहाड़ी एक नाटक था कुमाऊनी, जो मैंने तिरासी में लिखा था, और वो नाटक का नाम था गोपी हरुली, उसको वो करेक्ट करते थे। तो जब मैं उनसे मिला 2017 में, तो उन्होंने मुझे अङ्गवाल अपनी किताब पोएट्री कलेक्शन दिया, और उसके बाद उनकी डेथ हो गई। तो मुझे ऐसा लगा कि कैसे सब कुछ छूटता चला जाता है, आपकी जड़ छूटती चली जाती है। तो मुझे इस बात का एहसास हुआ कि मेरे दो सगे मामा श्यामाचरण दत्त पंत और रामदत्त पंत बहुत ही एक लेजेंडरी कवि हैं कुमाऊं के। तो मैंने सोचा कि मैं उन पर अध्ययन करता हूँ और फिर लगा कि मुझे फिल्म बनानी चाहिए। और फिर मुझे लगा कि कुमाऊं में काव्य पर कोई काम नहीं हुआ है और कविता पर कोई फिल्म मैंने देखी तो मुझे नजर नहीं आई, विदेशी फिल्म। तो मुझे लगा कि मैं एक ऐसा काम कर रहा हूँ जो शायद मैं कर ही ना पाऊँ। तो ये एक चैलेंज की तरह था, चेतावनी की तरह था, जो मैंने स्वीकार की और फिर मैंने लोगों से बात की, लोगों को जुटाया और एक ऐसा रास्ते पे चल पड़ा जो कि अनजान था, आपको ये भी नहीं पता कि आप कहीं पहुंचेंगे, लेकिन जहाँ चाह वहाँ रहा और धीरे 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 ये एक स्वरूप ग्रहण करने लगा। और फिर हमने सोचा कि हम कविता पे अगर फिल्म कर रहे हैं तो उसमें कुछ कविताओं को गीत के रूप में संगीतबद्ध करना इसलिए आवश्यक होगा कि लोगों में एक इंटरेस्ट पैदा हो, क्योंकि कहानी अगर आप सपाट कहते हैं तो अक्सर वो रूखी हो जाती है। जैसे कथा फिल्म में गाने भी होते हैं, रोमांच भी होता है, उसी तरह कविता पर भी अगर आप डॉक्यूमेंट्री भी बनाते हैं तो उसमें रंग होने चाहिए। तो संगीत इसका एक रंग है और इसमें बहुत सारे यंग लोग हमने यूज किया, सारे स्थानीय लोगों को यूज किया, कोई विदेशी या बम्बई का टेक्नीशियन हमने यूज किया, सारे पहाड़ के लोग हैं। और ये एक तरह से मेरे लिए एक गर्व की बात है कि मैं ये फिल्म को बना सका। और मैं जानता हूँ हर फिल्म, हर काम जो है वो अपने आप में संपूर्ण नहीं होता, उसमें कमियां भी होती हैं, पर कमियां भी आपकी रचनात्मकता का ही अंग होता है।
तो जैसे आपने ये फिल्म का निर्माण किया तो इसकी जो एक थीम है ख़ास तौर पर जैसे कविताओं की बात की जाए और ख़ास तौर पर जो कुमाऊनी काव्य रचनाएं जो रही हैं, जो कुमाऊनी कवि रहे हैं, साहित्यकार रहे हैं, उनकी ये गाथा एक तरीके से ये फिल्म कहती है, हमारे सामने रखती है और इसके अलावा ये पलायन पर भी एक तरीके से चोट करती है। तो इन दो थीम्स को एक साथ लेकर के चलना कैसा अनुभव रहा था आपका?
बहुत गहरा और बहुत दुविधापूर्ण और बहुत द्वंद्वात्मक रहा, क्योंकि कविता के बारे में जब सोचते हैं तो हम कल्पना के बारे में सोचते हैं, हम रोमांस के बारे में सोचते हैं, हम प्रेम के बारे में सोचते हैं। जब मैंने अपने भीतर देखना शुरू किया कि जिस पहाड़ को छोड़ के मैं गया था उसकी हालत अच्छी नहीं है वहाँ पर, और सबसे ज़्यादा जो बात आपको प्रभावित करती है या आप पे एक दुखद असर डालती है, वो वहाँ पे कई सारे घर, कई सारे मोहल्ले वो बंजर पड़े हुए हैं, जो कि हमने देखा त्रिभुवनगिरी की कविता बांझकोड़ी पहरू है, इसलिए हमने उनसे भी बात की। तो मैं ये चाहता था कि कोई भी दर्द जो है उसमें दोनों चीज़ें होती हैं, मिठास भी होती है और दर्द भी होता है, पेन भी होता है। तो पहाड़ आज भी सुंदर है, पहाड़ आज भी जान देने लायक है, लेकिन आज पहाड़ की जो दुर्दशा है उसके लिए भी हम ही लोग जिम्मेदार हैं।
तो इसलिए मुझे शुरू में लगा ये कैसे मैं करूँगा, लेकिन मुझे अब लगता है कि मैंने बहुत अच्छा किया कि जहाँ मैंने रोमांस की कविताएँ ली, जहाँ मैंने गीता पर कविता जो मेरे मामा ने लिखी थी वो ली, वहीं पर हमने पलायन की भी बात की, वहीं पर हमने उन सैनिकों की बात की जो पहाड़ के सैनिक जाते हैं और वीरगति को प्राप्त होते हैं और उनकी जब अर्थी आती है तो सबसे ज़्यादा प्रभाव माँ पे पड़ता है और हमारे परंपराओं की वजह से वो बाहर नहीं आ पाती। तो जो दीवा भट्ट ने जो कविता पढ़ के सुनाई तो मुझे लगता है कि ये एक कई संवेगों का, कई भावनाओं का सम्मिश्रण, अगर आप सच में देखें तो जीवन भी यही है। जीवन में भी देखिए आपके दर्द भी है, खुशी भी है, धोखा भी है, दोस्ती भी है। ये एक तरह का जीवन सन्निहित है अङ्गवाल में। और जब भी मैं उसको दोबारा देखता हूँ तो बहुत भावना से मैं ओतप्रोत हो जाता हूँ।
जी, जैसे हम बात करें किसी भी फिल्म के निर्माण में काफ़ी सारी समस्याएँ आती हैं और काफ़ी सारी दिक्कतें आती हैं, काफ़ी सारे चैलेंजेस हमारे सामने होती हैं, चुनौतियाँ हमारे सामने होती हैं। तो ऐसे ही इस फिल्म के निर्माण में भी आपके सामने कई सारी चुनौतियाँ आई होंगी और उन चुनौतियों का आपने कैसे सामना किया, और ख़ास तौर पे चुनौतियाँ जब कोविड का दौर जब हमारे सामने था तब वो चुनौतियाँ शायद और बढ़ी थी, तो कैसे उन चुनौतियों को आप पार कर पाए?
देखिए, आपके प्रश्न में सबसे बड़ी चुनौती निहित है। जब मैंने इस फिल्म को शूट किया 2017 में मैं चारुचंद पांडे जी से मिला, उन्होंने मुझे अपनी किताब दी अङ्गवाल, और उसके बाद उनकी मृत्यु हो गई। वैसे वो तिरानवे वर्ष के थे। तो फिर मुझे जब ये विचार आया कि मैं ये फिल्म बनाऊं, और हमने इस फिल्म का फिल्मांकन किया, और उसके बाद सब हमारे पास आ गया, हम सोचने लगे कि हम कैसे इस फिल्म को एडिट करेंगे और क्या करेंगे। अचानक से कोरोना आ गया, और फिर भारत हो चाहे दुनिया भर के कई देशों में कोरोना फैला और कितनी जानें गई। मुझे तो इतना विषाद हुआ कि मुझे लगा मैं इस फिल्म को तो नहीं ही बना पाऊंगा, पता नहीं मैं भी जिंदा रहूंगा या नहीं, क्योंकि उसमें अमीरी और गरीबी कोरोना ने नहीं देखी। तो वो इस फिल्म को बनाने में मुझे पाँच साल लगे, जिसमें ढाई साल कोविड का है, जिसमें सब कुछ ऐसा लगा जैसे रुक गया है, फ्रीज हो गया हर चीज। इस तरह और चुनौतियां ये थी कि भाई हम कहाँ कहाँ शूट करें। तो जो एक प्राकृतिक सौंदर्य का हमने फिल्मांकन किया, हिमालय का किया और नदियों का किया, बुरांश का किया, उसके साथ ही जो एक दुखद चीजें हैं, उजड़े हुए घर है ना, और और दुख, ये सारी चीजों का भी उसमें सम्मिश्रण है। तो मतलब यह है कि इसमें चुनौतियां एक नहीं कई आई, और मैं बहुत सारी चुनौतियों का तो जिक्र भी नहीं करना चाहता। जैसे इस पूरी फिल्म को मैंने अपने पैसे से बनाया। मेरे भाई दीपक जोशी जो आज यहाँ इस स्क्रीनिंग में मौजूद थे, उन्होंने मुझे कुछ पैसे दिए उसके लिए, कुछ लाख उन्होंने भी दिए। लेकिन लोगों ने मुझसे कहा कि मैं फंडिंग के लिए अप्लाई करूं। अगर मैं फंडिंग के लिए अप्लाई करता यहाँ पे तो उसमें मुझे पता नहीं मिलता या मिलता तो कितनी देर में मिलता।
और मुझे ऐसा लगता है कि जब आपके अंदर कोई जज्बा आता है, वो कुछ समय तक रहता है। अगर उस समय में आप कुछ नहीं कर पाए तो वो जज्बा मिटने लगता है, ख़त्म होने लगता है। कभी आपको लगता है अरे अब हम नहीं उसको बना पाएँगे। तो इसमें बहुत सारी चुनौतियाँ थी, पर जिसको कहते हैं एक अभिवृत्ति या एक एटीट्यूड, एक रचनात्मकता, एक पॉजिटिविटी, वो जब तक आप में है आप कुछ भी कर सकते हैं। जो भी आप सोचते हैं वो आप खुद कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। और उसके लिए रास्ता चाहे कायनात कहिए या ईश्वर कहिए या लोगों पर आपका प्रभाव कहिए, लोग मदद करते हैं। लोग आपको पैसे से मदद भले ना करें, लोगों को समझ में आ जाता है अगर आप कोई ईमानदार चीज करने जा रहे हैं। अगर कोई एक बदमाश भी होगा वो भी आपकी इज्जत करेगा जब उसको लगेगा यार ये आदमी तो कुछ अच्छा करना चाहता है। अच्छा कौन नहीं होना चाहता, परिस्थितियाँ आदमी को बुरा बना देती हैं। तो मुझे लगता है कि चुनौतियों के बावजूद अगर आपके मन में ईमानदारी है तो आप काम कर लेते हैं।
जैसे आपने बात की कि इस फिल्म को बनाने के दौरान में जैसे आपको काफ़ी सारी चुनौतियों का भी सामना करना पड़ा और आपने उन चुनौतियों का सामना किया भी, आपके साथ आपकी टीम का भी जो सहारा रहा, आपके जो सहयोगी थे उन सब का भी जो सहारा रहा, उन सब के सहारे से और आपकी अपनी मेहनत से आप सब उन सब चुनौतियों को पार करके आगे आप आए हैं। और इस फिल्म को जब हम देखते हैं तो ख़ास तौर पर जिस तरीके से कविताएँ इसमें पीछे चल रही होती हैं या फिर जो गीत इसमें पीछे चल रहे होते हैं, उसी हिसाब से इसमें दृश्य भी आप उसमें शूट करके लेके आए हैं और काफ़ी सारे दृश्य ऐसे हैं जो कि बड़ी मुश्किल से मिल पाते और उन्हें भी आपने सहजता से दर्शकों के लिए उपलब्ध कराया है, ये एक बड़ी बात है। तो काफ़ी खूबसूरत ये फिल्म बन पाई है और ऐसी ही खूबसूरती अगर देखी जाए तो पहाड़ों की हमेशा से रही है और पहाड़ों की जो खूबसूरती रही है उन पहाड़ों में आप पैदा हुए हैं, तो कब आपका जन्म हुआ और फिर कैसे आप यहाँ से लंदन तक पहुँचते हैं और फिर कैसे ये फिल्म तक का सफ़र आपका शुरू होता है?
देखिए, मेरा पुश्तैनी घर तो शिलौटी नौकुचियाताल में है, जहाँ मेरा बचपन बीता है, और बिठौरिया में जो कि हल्द्वानी का एक गांव था। दोनों जगह हमारी पुश्तैनी ज़मीनें थी। हम लोग जाड़ों में हल्द्वानी चले जाते थे छः महीने के लिए और गर्मियों में पहाड़ आ जाते थे। और हमारे पास एक ज़माने में घोड़ा होता था, शेतुआ, जो घोड़े में सामान जाता था। वो अब ऐसा लगता है कि कोई स्वप्न की तरह है। पर वैसे मैं पैदा कानपुर में हुआ क्योंकि मेरे पिताजी सरकारी नौकरी में थे, लेकिन मेरी माँ की डेथ हो गई तो मेरे पिताजी ने दूसरा विवाह किया, तो उसलिए फिर मैं दोबारा पहाड़ लौटा। वहाँ मेरी दादी, मेरे दादा, मेरी चाची थी, तो वहाँ मैं पढ़ा। तो ये सिलसिला चला। पर फिर मेरी जो शिक्षा हुई, पहाड़ से मेरा नाता सात साल तक रहा और वो ऐसा संबंध है जो एक तरह से आपके नाभि की नली की तरह है, वो कभी गया नहीं मेरे। मैं कभी उन बातों को भूल नहीं पाया जब मैं बचपन वहाँ पढ़ता था। हालांकि मेरा एजुकेशन स्कूलिंग लखनऊ में हुआ, यूनिवर्सिटी मैंने इलाहाबाद विश्वविद्यालय से की, फिर मैंने रेडियो स्टेशन में काम किया, पत्रकारिता की, लखनऊ में सूचना विभाग में था और उसी ज़माने में मैं बॉम्बे श्याम बेनेगल, सईद अख्तर मिर्ज़ा, इन सबसे मिला, उनसे मैं काम चाहता था। लेकिन मेरे अंदर एक अभिलाषा थी जो आपका प्रोफेशन है, ब्रॉडकास्टिंग का, प्रसारण का। मैं बीबीसी को बड़े ऊँचे नज़र से देखता था, तब ऐसा था भी। तो मैंने बीबीसी में अप्लाई किया, मेरा नहीं हुआ। दोबारा जब मैंने अप्लाई किया तो मेरा सिलेक्शन हो गया। तो 1988 में मैं लंदन चला गया। लंदन जाके मेरी ज़िंदगी के कई नए मोड़ आए, जिससे मैंने बहुत कुछ सीखा। लंदन में जाके मैंने ये सीखा कि भाई कैसे प्रसारण प्रोफेशनल कैसे किया जाता है, फ़िल्में कैसे बनाई जाती हैं और किस तरह से आपका एटीट्यूड कैसे होता है। तो बहुत कुछ सीखा। फिर उसका नकारात्मक पक्ष ये था कि मैं वहीं फंस गया, वहीं मैं रहने लगा। मेरी एक लड़की है, पर क्रिएटिविटी के नए आयाम तलाशता रहा। मैंने प्रकाशन में काम किया, करीब तेरह तो पुस्तकें हमने प्रकाशित की हैं अपने साउथ एशियन सिनेमा फाउंडेशन संस्था के माध्यम से, और सब अलग अलग तरीके के और प्रोफेशनल किताबें हैं वो। और साथ में फिर मैंने फ़िल्मों पे किताब लिखी, बॉलीवुड पॉपुलर इंडियन सिनेमा, जो कि इंटरनेशनली अंतर्राष्ट्रीय रूप से सबसे अच्छी बिल्ड किताब मानी जाती है अभी भी। अडूर गोपाल कृष्णन पर किताब लिखी, कई सारे फिल्मकारों को लंदन बुलाया। ये सब एक मुझे एक, एक एजुकेशन की तरह लगता है और काफ़ी अच्छा लगता है। तो मेरे भीतर यह है कि बहुत सारे जज्बे आते हैं जो मुझे लगता है कि मैं किसी समय पर कर सकता हूँ, मैं उसमें कूदने की कोशिश करता हूँ। कभी वो हो पाता है, कभी नहीं हो पाता। तो मुझे लगता है रचनात्मकता को आप परिभाषित नहीं कर सकते, वो एक फीलिंग है, एक जज्बा है। तो मुझे लगता है अगर आप कुछ ज़िंदगी में करना चाहते हैं, देखिए ज़िंदगी छोटी है, देखते देखते बीत जाती है, इसे जो करना है उसको कर देना चाहिए या करने की कोशिश करनी चाहिए। इसका मतलब ये नहीं हर चीज़ जो हम करते हैं वो हो जाती है, पर अगर हम दस चीज़ें करने की कोशिश करते हैं तो अगर आप ईमानदारी से करें तो सात तो हो जाएँगी।
बहुत बेहतरीन बात अभी आपने हमारे सामने और हमारे श्रोताओं के सामने रखी कि अगर हम दस चीज़ें करने की कोशिश करें, अगर ईमानदारी से करें, अगर हमारी कोशिश ईमानदार है तो उन दस में से सात तो संभव हो ही जाती हैं। जैसे अगर बात की जाए समय की तो समय के ख़ास तौर पे तीन पहलू होते हैं। एक होता है अतीत, वर्तमान और भविष्य। हमने अतीत के बारे में आपसे बात की, वर्तमान के बारे में आपसे बात की। अब बात करते हैं अगर भविष्य के बारे में तो भविष्य को लेकर के आपकी क्या योजनाएँ अभी हैं?
देखिए मेरी उम्र बहुत जल्द सत्तर साल हो जाएगी और पर मैं अपनी उम्र के हिसाब से कहीं नहीं सोचता। मैं सोचता हूँ जब तक जान है जहान है तो बहुत सारी चीजें मुझे करनी है। जैसे मैंने बताया मुझे एक कथा फिल्म मैं बनाना चाहता हूँ कुमाऊं पर, और वो एक तरह से अङ्गवाल का विस्तार है। अङ्गवाल नहीं होगी वो फिल्म, अङ्गवाल के उसमें अंडर करेंट्स होंगे, वो एक मकान की कहानी होगी, एक पुश्तैनी मकान जहाँ एक जमाने में बहुत सारे लोग रहते थे, समाज के लोग आते थे। आज वो मकान जो है बिल्कुल छूटा पड़ा है, उसमें ताला है और उसके भीतर सांप दौड़ते हैं और जो उसके रहने वाले लोग हैं, वो कोई लंदन में बस गया, कोई अमेरिका में बस गया, कोई हल्द्वानी में बस गया। उस मकान के बारे में कोई नहीं सोचा, जबकि उस मकान में पूजा होती थी। देखिए, मकान भी एक इंसान है, मकान कोई पत्थर गारे का थोड़ी होता है। तो मेरे एक कथा फिल्म बनाने का एक इरादा है, मैं उसके लिए कोशिश करूँगा। उसके साथ कई पुस्तकें लिखने का इरादा है, लेकिन जब तक हमें, हमारे सामर्थ्य है हम जरूर करेंगे। और मेरी कुछ सीमाएँ भी हैं, मुझे कुछ मेरे एलिमेंट्स भी हैं, जैसे मुझे अस्थमा है, पर मुझे लगता है कि देखिए अस्थमा तो एक इंटेलेक्चुअल बीमारी कहते हैं लोग। देखिए बहुत सारी चीजें कर सकते हैं आप, और उम्र उसके लिए कोई बंदिश नहीं है। तो उतना ताकत तो मुझमें नहीं है जो हो सकता है बीस साल पहले हो, पर मेरे पास अनुभव है, मेरे पास गहराई है, और मैं ज्यादा अच्छा सोच सकता हूँ, ज्यादा अच्छा प्लान कर सकता हूँ। अगर मेरा व्यवहार लोगों से अच्छा है तो लोग साथ देते हैं। लोग केवल आपके पास पैसे के लिए नहीं आते, लोग आपकी रिस्पेक्ट करते हैं तो आपका साथ देते
जैसे आपने बात की कि आपकी उम्र जैसे अभी सत्तर साल हो चुकी है और साथ ही आपने बात की कि उम्र बंदिश नहीं है और इन अगर बातों को देखा जाए तो कहीं ना कहीं ये कहा जा सकता है कि सत्तर साल के नौजवान एक तरीके से हम कह सकते हैं, क्योंकि आज भी आपका जो जज्बा है वो कई नौजवानों के अंदर भी देखने को नहीं मिल पाता है आज के दौर के जो नौजवान हैं कई मौक़ों पर।
हैं। जी।
तो अब नौजवानों की अगर बात आ गई है तो जो आने वाली पीढ़ी है उसमें अगर जो नए फिल्म मेकर फिल्म मेकिंग में उतरना चाहें तो उनके लिए अगर आप कोई संदेश देना चाहें।
बिल्कुल, देखिए आज की पहली बात मैं आपको बता दूँ, आज के जो नौजवान हैं वो बहुत इंटेलिजेंट है, बहुत ओरिजिनल है वो लोग। आपने देखा मेरी फिल्म के जो एग्जीक्यूटिव प्रोड्यूसर हैं और जो एडिटर हैं उसके, वो विकल्प पांडे हैं, जो कि मेरे बहन का लड़का है, लेकिन वो बम्बई में काम कर चुका है। जब मैंने ये अङ्गवाल के बारे में सोचा तो विकल्प के साथ हमारी जोड़ी बनी, मतलब आप अंतर देखिए। तो आज मेरी फिल्म में अगर दमखम है तो बहुत हद तक उसका श्रेय विकल्प हो जाता है। तो मुझे लगता है कि जो आपने कहा कि नौजवान पीढ़ी को क्या करना चाहिए अगर फिल्म में जाना है, सबसे बड़ी चीज़ है ऑब्जर्वेशन। सबसे बड़ा पहला काम तो है अच्छी फिल्में देखना, अच्छी डॉक्यूमेंट्रीज देखना, और वो आपको मुतासिर करती हैं, आप पर असर डालती हैं। तो आप ये सोचना कि ऐसा क्यों है कि इतनी अच्छी लगती है। उसके बाद अगर आपका ये ध्येय है कि आप फिल्मकार बने तो आपको कोई नहीं रोक सकता, पर उसके लिए आपको ट्रेनिंग चाहिए, उसके लिए आपको अनुभव चाहिए। तो एक तरीका ये है कि जैसे विकल्प ने एडिटिंग संपादन कभी नहीं किया था, पर उसे आता था। अगर मैं संपादक लेता बम्बई से कहीं से तो मेरे बहुत पैसे खर्च होते। तो मैंने उसको टेस्ट किया, देखा कि वो कैसे संपादन करता है, तो मैंने देखा कि वो तो बड़ा ओरिजिनल है। तो मैं देखिए कभी भी दकियानुसी चीज़ पे बिलीव नहीं करता। मैंने कहा इसका संपादन तुम करोगे, उसने कहा नहीं अगर कोई नहीं मिलेगा तो मैं करूँगा। मैंने कहा नहीं, अब ये तय हो गया कि इसका संपादन तुम करोगे। उसको मैंने दो बार लंदन बुलाया, तीन तीन महीने हम लोगों ने फिल्म को एडिट किया, जो कि मैंने हॉल में भी कहा। तो मुझे लगता है नौजवान पीढ़ी आज की जो है वो हम लोगों से कहीं ज़्यादा इंटेलिजेंट है, ये इसमें कोई शक शुबा नहीं है। और अगर वो कुछ करना चाहते हैं तो बहुत कुछ कर सकते हैं, बहुत अच्छी अच्छी फिल्में बना सकते हैं। और आजकल ज़माना बड़ा सतही है, बड़ा कमर्शलाइज्ड है। लोग अब देखिए, मेरे को एक भी फिल्म ऐसी नहीं मिली कुमाऊं में जो कि मुझे लगा कि बड़ी गंभीर है, मुझे कुछ नहीं मिला। तो मतलब यह है कि अगर आज की पीढ़ी बड़ी इंटेलिजेंट है, पर उसकी सोच यह है कि भाई क्या चीज़ से हमें ऑडियंस मिल जाए, हिट्स मिल जाए, पर वो इस पे नहीं सोचते कि हम ओरिजिनल क्या करें। ओरिजिनल आप कभी करते हैं तो हो सकता है आपको उसको लोग पहचान ना पाए, लेकिन अगर आप अपने जीवन को सार्थक बनाना चाहते हैं और आप कोई रचनात्मक काम करना चाहते हैं तो ऐसा काम करना चाहिए जो कि आपको चुनौती दे, और अगर वो बन जाए तो वो लोगों को चुनौती दे, लोग उससे कुछ सीखें। छोटा मोटा काम करना, कोई मस्ती वाले वीडियो बना लेना, ये तो कोई भी बना सकता है। तो नई पीढ़ी को मैं यही कहूँगा कि वो अपने पे भरोसा रखें और अपने गोल्स को ऊंचा रखें। अगर आप ऊंचे गोल रखेंगे तो आप उसके आधे तक तो पहुंचेंगे ना। अगर आप सोचेंगे यार मैं कोई ऐसा काम करूं मुझे हिट मिल जाए, तो इसका मतलब आपका कोई पर्पज़ नहीं है। हिट लेने के लिए और पॉपुलैरिटी लेने के लिए, यूट्यूब से पैसा लेने के लिए काम करना क्रिएटिविटी थोड़ी है, वो तो धंधा है। तो अगर आप कुछ करना चाहते हैं तो आप सोचिए कि आप क्या आप कर सकते हैं जो और कोई नहीं कर रहा है, और कैसे कर सकते हैं। अगर आपके अंदर ईमानदारी है तो आपको सरकार भी पैसे देगी, आपको लोग भी पैसा देंगे, तो आप कुछ भी कर सकते हैं। आपके अंदर ईमानदारी होनी चाहिए, सीखने का जज्बा होना चाहिए, और ये भी जिम्मेदारी होनी चाहिए कि समाज के लिए मैं कर रहा हूँ। आप कोई भी काम करते हैं वो समाज पैसा डालते हैं। आज मैं कोई गंदी फिल्म बनाऊं तो लोग उसको भी लोग देखेंगे, उसका खराब असर पड़ेगा। आज अगर मैंने अङ्गवाल बनाई तो हो सकता है बहुत सारे लोग पहाड़ में सोचने लगे हम भी पोइट्स पे फिल्म बनाए, क्यों ना बनाए वो, हो सकता है मुझसे बेहतर बनाए। जैसे बुरा काम इन्फेक्शस होता है, अच्छा काम भी लोगों को इंस्पायर करता है।
तो ललित मोहन जोशी जी, आपसे हमारी आज अङ्गवाल फिल्म के माध्यम से काफ़ी सारी चर्चा अभी इस बातचीत के दौरान में रही है, और इस बातचीत के अलावा अगर कोई और ख़ास बात अगर आपको लगता हो कि इस बातचीत में रह जाती है और वो श्रोताओं तक पहुंचनी चाहिए, तो एक बार फिर से आपका स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद। मुझे लगता है आपने हर तरह के सवाल मुझसे पूछे और मुझे चुनौती दी और मैंने ईमानदारी से उसका जवाब दिया। मुझे नहीं लगता कि मैं कोई और चीज़ उसमें जोड़ना चाहता हूँ। अगर आप पूछना चाहें तो आप ज़रूर पूछें, पर मुझे ऐसा लगा कि ये बहुत अच्छी बात हुई है और उसके लिए मैं आपको बधाई देना चाहता हूँ, क्योंकि आप मुझसे सवाल न पूछते, जिस तरह से आप उसको बढ़ाते नहीं, तो मैं क्या बोलता। तो मैंने खुद भी इंटरव्यू लिए हैं। मुझे लगता है कि इंटरव्यू लेना भी एक कला है। किसी से आप इंटरव्यू लेते हैं तो आपको ये असेस करना पड़ता है कि ये इंसान का सोच क्या है, इसको कैसे हम इससे चीज़ें निकाल सकते हैं। तो ये भी उतना ही क्रिएटिव काम है रेडियो पत्रकारिता जितना कि कोई भी काम है। और ब्रिटेन में आज भी जो लोग कुछ सीखना चाहते हैं वो टेलीविजन नहीं देखते, वो रेडियो सुनते हैं। रेडियो फोर, रेडियो थ्री, उसकी इतनी लिसनिंग है कि लोग गाड़ी से जाते हैं तो रेडियो फोर लगा होता है। तो रेडियो का जो तिलस्म है, रेडियो की जो गहराई है, मुझे लगता है आप जो काम कर रहे हैं इसकी बहुत ऊँची मंजिल में आप जा सकते हैं। ऐसा रेडियो स्टेशन आप बना सकते हैं कि लोग उसको सुनेंगे, लेकिन फिर वही बात है कि आप कितने ईमानदारी से उसको करते हैं। अगर आप पॉपुलैरिटी के लिए करते हैं तो कर सकते हैं, आप पॉपुलर भी हो सकते हैं, पर अगर आप गहराई के लिए करते हैं तो उसका भी एक रास्ता है। तो मुझे लगता है कि ज़िंदगी जो है वो एक ऐसी चीज़ है जो कि जो आप चाहते हैं वो आपको देगी।
तो ललित मोहन जोशी जी, आपका हमारी तरफ से और हमारे श्रोताओं की तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने हमारे सामने ये सारी जानकारी रखी और अपने कई सारे अनुभव आपने हमारे सामने साझा किए। उन सभी के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
तो श्रोताओं, इसी के साथ मैं अनिल भी चाहूँगा आप सबसे इजाज़त। फिर आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।